भागवत महापुराण के स्वाध्याय पाठ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सभी भगवत प्रेमियों को मेरा सादर जय श्री कृष्ण। प्रेम से बोलिए जय श्री राधे। आइए अब हम आठवें अध्याय में प्रवेश करते हैं। ब्रह्मास्त्र से उत्तरा का गर्भ चलना और श्री कृष्ण भगवान द्वारा गर्भ की रक्षा करना। ब्रह्मास्त्र की अग्नि से जरियो गर्भ में बाल, यदुपति ने रक्षा करी रची माया को जाल। कर जोरे कुंती करे स्तुति मदन गोपाल, कौरव पांडव नाचते धर्म भये बेहाल। सूत जी बोले, हे सोनक जी, अपने स्वजनों को जल दान करने से निमित्त पांडव लोग धृतराष्ट्र और भगवान श्री कृष्ण को आगे करके अपने वंश की संपूर्ण स्त्रियों के साथ गंगा तट पर गए। स्त्रियां कुर्री की भांति विलाप करती हुई उनके शोक से व्याकुल होकर धर्मराज युधिष्ठिर अति दुखी हुए। धृतराष्ट्र, गांधारी, कुंती और द्रौपदी सभी अपने पुत्रों, पौत्रों और स्वजनों के लिए शोक करने लगीं। उस समय भगवान श्री कृष्ण ने धौम्य तथा वेदव्यास जी आदि मुनियों के साथ उन सबको अनेक प्रकार की युक्तियों से दृष्टांत देकर सांत्वना दी और समझाया कि यह संसार नाशवान है, जो जन्मा है उसकी एक दिन मृत्यु अवश्य है, सब काल के अधीन है, मृत्यु सबको खाती है, अतः उन मरे हुए लोगों के लिए शोक करना व्यर्थ है। इस प्रकार अनेक युक्तियों से अजात शत्रु धर्मराज युधिष्ठिर को समझाकर उन्हें हस्तिनापुर का राजा बनाया गया और उनसे तीन अश्वमेध यज्ञ कराए। इस प्रकार युधिष्ठिर के शुभ्र यश को इंद्र के समान फैलाया। जब हस्तिनापुर में रहते हुए भगवान श्री कृष्ण को पर्याप्त समय व्यतीत हो गया, तब वह एक दिन द्वारका जाने का विचार करने लगे और पांडवों से विदा लेकर और वेद व्यास जी आदि मुनियों की आज्ञा लेकर रथ में बैठकर सात्विक तथा उद्धव के साथ द्वारका जाने के लिए प्रस्तुत हुए। उस उन्होंने देखा कि उनकी वधू उत्तरा भय से व्याकुल होकर रुदन करती हुई आगे से दौड़ के चली आ रही है। उत्तरा ने व्याकुल स्वर में कहा, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मेरी रक्षा करो। हे योग योगेश्वर, देवताओं के भी देवता, संसार की रक्षा करने वाले हैं, आप सर्वशक्तिमान हैं। ये देखिए, प्रज्वलित लोहे का बाण मेरी ओर चला आ रहा है। हे जनार्दन, ये बाण मेरे गर्भ को नष्ट ना कर दे। हे प्रभु, आप ही मेरी रक्षा करने में समर्थ हैं। सूत जी बोले, हे सोनक जी, उत्तरा के ऐसे कातर वचन सुनकर भगवान श्री कृष्ण तुरंत रथ से कूद पड़े और बोले कि अश्वत्थामा ने पांडव वंश को नष्ट करने के लिए फिर से ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया है। पांडवों ने भी उसी पांडवों ने भी अपनी ओर दहकते हुए पांच बाणों को आते हुए देखा। तब उन्होंने तत्काल अपने अपने अस्त्र संभाले। तब भक्त वत्सल भगवान श्री कृष्ण ने अपने भक्तों की रक्षा के लिए सुदर्शन चक्र से उन सबकी रक्षा की। उन योग योगेश्वर ने उत्तरा के गर्भ में प्रविष्ट होकर अपनी माया के कवच से उस गर्भ को आच्छादित कर दिया। हे सोनक जी, ब्रह्मास्त्र से किसी की भी रक्षा नहीं हो सकती और वह किसी प्रकार से निवारण भी नहीं हो सकता, किंतु फिर भी भगवान श्री कृष्ण ने अपने तेज से उसे तुरंत शांत कर दिया। वे सर्वशक्तिमान हैं। वे अजन्मा होकर भी संसार की उत्पत्ति, स्थिति और लय करते हैं और भक्तों की रक्षा के लिए ही जन्म धारण करते हैं। जब कुंती और द्रौपदी ने भगवान की इस अपूर्व शक्ति को देखा कि उन्होंने ब्रह्मास्त्र को एक क्षण में ही हंसते हंसते शांत कर दिया, तब उन्होंने उनकी प्रार्थना की। कुंती बोली, हे जनार्दन, आप संपूर्ण पदार्थों तथा प्राणियों में एक ही भाव से विद्यमान हैं, किंतु फिर भी इन इंद्रियों द्वारा आप प्राणियों को दृष्टि नहीं आते। आप प्रकृति से परे हैं, संपूर्ण विश्व को अपनी माया से ढके रहते हैं। मैं अज्ञान स्त्री आपको पहचानने में असमर्थ हूँ। मैं आपको साष्टांग प्रणाम करती हूँ। जिस प्रकार मनुष्य नट को सामने देखकर भी उसकी विद्या को नहीं समझ पाते, उसी प्रकार अज्ञानी आपको नहीं पहचान पाते। आप सदा परमहंसों के हृदय में भक्ति प्रदान करते हैं। भक्तों की रक्षा के लिए ही आपका अवतार हुआ है। भला हम अज्ञान नारियां आपको किस प्रकार पहचान सकती हैं? हे वासुदेव, हे यशोदानंदन, हे गोविंद, हे कृष्ण, हे माधव, आपको हमारा बारंबार साष्टांग प्रणाम है। प्रेम से बोलिए जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। जिस प्रकार जिस भगवान की नाभि से कमल उत्पन्न होकर ब्रह्मा की उत्पत्ति करता है, जो शेष शैया पर योग निद्रा में विराजमान रहते हैं, जिनके चरणों में कमल का चिन्ह है, जो सदैव अपने वक्ष स्थल पर विशाल वनमाला धारण किए रहते हैं, जिनके नेत्र कमल के समान विशाल हैं, उन श्री कृष्णचंद्र को हमारा बारंबार नमस्कार है। हे मधुसूदन, जिस प्रकार आपने अपनी माता देवकी की रक्षा दुष्ट कंस से की थी, उसी प्रकार आपने उन दुष्ट कौरवों से मेरी रक्षा की है। मैं आपके उपकारों को कहाँ तक गिनाऊं? आपने सर्वत्र ही पांडवों की रक्षा की है। विष से, लाक्षागृह से, हिडम्ब आदि दैत्यों से, द्रुपद की सभा में राजा लोगों से तथा महाभारत के युद्ध में आप ही ने मेरे पुत्रों की विजय कराई है। अभी अभी इस ब्रह्मास्त्र आपने मेरे वंश की रक्षा भी की है। ये विपत्तियां ही आपको पहचानने का सरल और सुगम मार्ग है। मैं आपसे यही वर मांगती हूँ कि हम पर सदा बारंबार विपत्तियाँ आती रहें।
और आप उनके निवारण के लिए अपने दर्शन देते रहें। जो मनुष्य सुख में रहता है वह अहंकारवश कभी आपका नाम नहीं लेता, किंतु विपत्तियों में सदा मनुष्य आपका स्मरण करता है। आप निर्धनों के धन, भक्तों के रक्षक और मोक्ष के देने वाले हैं। मैं आपको बारंबार प्रणाम करती हूँ। हे मधुसूदन, आप पर समान रूप से करते हैं। आपका ना कोई मित्र है ना कोई शत्रु, किंतु फिर भी मनुष्य अपनी बुद्धि विषय से आपको शत्रु और मित्र मानते हैं। आपके लिए कोई कर्म शेष नहीं है, किंतु फिर भी संसार को दिखाने के लिए कर्म करते हैं। आपका बचपन अति ही आनंदमय था। अपनी माता यशोदा को अपनी बाल लीलाएं दिखाने के लिए कभी मटकी फोड़ते थे, कभी उखल से बनते थे, कभी मातृ प्रेम से बेहल होकर नेत्रों से जल युक्त आंसू छलकाते थे। आपकी उस मोहनी छवि का वर्णन कहाँ तक करूं? स्वयं ब्रह्मा ने भी आपकी माया से चकित होकर आपके बछड़े और ग्वाल बालाओं को को कंदरा में छिपाया था। आप संसार के कल्याण हेतु ही अवतार ग्रहण करते हैं। आपकी लीलाएं लोगों के लिए श्रवण और कीर्तन करने योग्य हैं। जो भक्तजन आपकी लीलाओं का हर समय गायन, श्रवण और स्मरण करते हैं, वे आपके दर्शनों को शीघ्र ही प्राप्त कर लेते हैं और जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाते हैं। हे भक्त वत्सल, अब आप हम लोगों को त्याग कर क्यों जाना चाहते हैं? हमें आपके अतिरिक्त अब और किसका सहारा है? आपके राह ना रहने पर हमारा कोई अस्तित्व ही नहीं रहता है। आपके बिना मेरा यह घर अपवित्र हो जाएगा। यहाँ तक कि यह संपूर्ण नगर, कुटुंबीजन, वन, पर्वत, नदी आदि भयंकर प्रतीत होने लगेंगे। आप विश्वात्मा हैं, विश्वरूप और विश्व के स्वामी हैं। आप मेरी ममता के जाल को काटने में समर्थ हैं। मैं चाहती हूँ जिस प्रकार गंगा की धार समुद्र में गिरती है, उसी प्रकार मैं आप में लीन हो जाऊं। हे गोविंद, मैं आपको बार बार नमस्कार करती हूँ। सूत जी बोले, कुंती के इस भक्तिपूर्ण मधुर वचनों को सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने मंद मंद मुस्कान से कहा, अच्छा ठीक है। ऐसा कहकर वे रथ से उतर पड़े और सबके साथ हस्तिनापुर को फिर लौट आए। जब जब वे द्वारका जाने की इच्छा करते थे, तभी तभी धर्मराज युधिष्ठिर अपने बंधु बांधवों के मारे जाने के कारण शोकाकुल हृदय से उन्हें रोक लेते थे। भगवान श्री कृष्ण अनेक इतिहास पुराणों के दृष्टांतों से उन्हें सांत्वना देने की चेष्टा करते थे, किंतु जब इतने पर भी धर्मराज युधिष्ठिर का शोक दूर न हुआ, तब वे कहने लगे, मुझसे अधिक दुराचारी दुरात्मा कौन होगा जिसने इस राज्य के लिए अनेकों अक्षौहिणी सेनाओं का संहार करा डाला। मैंने अपने कुटुंबियों, संबंधियों, सहृदयों, गुरुजनों आदि सभी को युद्धाग्नि में झोंक दिया।
उनकी विधवाएं अपने कातर स्वरों से विलाप करके मेरे हृदय के वाणों को अधिक पीड़ा दे रही हैं। शास्त्रों का कथन है कि राजा प्रजा की रक्षा के लिए धर्म युद्ध करे और शत्रु का नाश करे तो उसे पाप नहीं लगता, किंतु फिर भी मुझे सांत्वना नहीं होती। जिन स्त्रियों के पति बंधु बांधव हमारे द्वारा मारे गए हैं, उनके प्रति मैं घोर अपराधी हूँ। ये यज्ञ आदि उनका प्रायश्चित नहीं कर सकते, इसलिए मेरा हृदय इस धार्मिक वेदना से अत्यंत दुखी रहता है। इसी के साथ अष्टम अध्याय समाप्त होता है। करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। माला कलिकालकाय कपालमालाङ्गिशेखराय दिगंबराय च दिगंबराय नमः शिवाय च नमः शिवाय। इसी के साथ आज का स्वाध्याय महापुराण भागवत कथा का यहीं समाप्त होता है। को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके राधे राधे कमेंट में ज़रूर लिखें। जय जय श्री राधे, जय जय श्री कृष्ण।